एगाईज, आज हम बात करेंगे प्रवास की अपकोंग प्रिजेक्ट कलकी के बारे में आखिर क्या है ये प्रिजेक्ट? अगर हिंदू माइथॉलीजी को मानें, तो कलकी भगवान विश्णू का दस्वा अवतार होगा जब धर्ती पर अंदिकार अपनी चर्म सीमा पर होगा और पाप बहुत बढ़ जाएगा तब बगवान विश्णू कलकी का अवतार लेकर पाप युका मिनाश करेंगे इस मूवी का थीम इस्टोपन एरा में सेट है, जहां जो वीक है उसको पावरफुल सप्रेस करते हैं और उन्हें खाने की बाई-बाई के लिए लड़ना पड़ता है प्रवास इस मूवी में प्रोटोगोनिष्ट का रोल प्रे करेंगे अब इसमें में एंटागोनिष्ट कौन होगा, उसके बारे में अभी तक कुछ भी कनफर्म नहीं है इस मूवी के बारे में वैसे तो ज़्यादा कुछ नहीं पता पर इसका टीजर लास्ट येर सेंड डियोगी कॉमिक कॉन में रिलीज हुआता मूवी के डारेक्टर ना गश्विन इसमें कोई भी कमी नहीं छोड़ना चाहते जिसके वज़ा से इसकी रिलीज रेट को पोस्टपॉन कर दिया है कुछ रिपोर्ट्स के मताबिक मूवी से पहले इसके मेकर्स एक प्रिलोग रिलीज करेंगे वैसे इंडिया में पहली बार है किसी मूवी के डिलीज होने से पहले उसका प्रिलोग है यह मेंली हॉलिवर्ट में होता है जो यह तो किसी कॉमिक की फॉर्म में या किसी एनिमेटेड मूवी की फॉर्म में रिलीज करते है यह prelog animated form में होगा और सारे characters को एक backstory प्रोवाइड करने का काम करेगा और जो भी movie में essential elements हैं जैसे कि जो हो रहा है movie में आकर उसके पीछे का reason क्या है इस सबको cover करेगा यह prelog एक बहुत क्रिशनल पार्ट प्ले करेगा movie के लिए और इसके makers में कोई भी कमी नहीं छोट रहे अगर उनकी माने तो वो इसकी quality के साथ कोई भी compromise नहीं करेंगे इस prelog को किसी OTT platform पर release किया जाएगा जिसकी bidding काफी हाई जा सकती ऐसा इंडिया में पहली बार हो रहा है कि किसी movie को इतने grand skill पर release किया जाए और अगर सब कुछ perfectly execute होता है तो इंडियान cinema के लिए एक बहुत बड़ी achievement होगी इस movie से related जैसे ही कोई और detail confirm होती है हम आपको बता देंगे तो ऐसी ही news से updated रहने के लिए वीडियो को like share और चैनल को subscribe करना न बूले अगर आपको किसी और topic पर वीडियो चाहिए तो comment section ज़रूर बताए हम try करेंगे जल सी जल उस पर वीडियो लाने का अगली वीडियो में फिर मिलेंगे कुछ अलग information के साथ ततबर के लिए be safe, be happy and thanks for watching